डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है मेरे channel learn maths with Manoj Sharma में। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी क्लास टेंथ का सब्जेक्ट मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर फिफ्टीन। बच्चों, ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और बहुत स्कोरिंग चैप्टर है। इस चैप्टर का नाम है प्रोबेबिलिटी या प्रायिकता। सर्वप्रथम एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। Probability is numerical representation of possibility of an event to occur, या हिंदी में कहें प्रायिकता। प्रायिकता किसी भी घटना के होने की संभावना का अंकीय निरूपण है। और घटना क्या है? घटना कुछ भी हो सकती है। जैसे कि आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है, सिक्के का उछाला जाता है, उसका गिरना भी एक घटना है। डाइस को फेंकते हैं, डाइस में से अलग-अलग अंक आते हैं एक से लेके छः तक, वो सभी घटनाएँ हैं। ठीक है, इसी तरह से आज बारिश हो सकती है, नहीं हो सकती है, ये भी एक घटना है। ताश की गड्डी में से पत्तों को निकाला जाता है, कौन सा पत्ता आएगा वो भी एक घटना है। ठीक है, इसी प्रकार से ऐसे ही सवाल हम लोग जो हैं इस प्रश्नावली में करेंगे। एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ों के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। जैसे ऐसी घटना जिसका घटित होना असंभव है उसकी प्रायिकता ज़ीरो होती है। ऐसी घटना को हम असंभव घटना या इंग्लिश में इम्पॉसिबल इवेंट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यदि आप एक डाइस को फेंकते हो तो डाइस में अगर आपसे पूछा जाए कि आठ आने की प्रायिकता क्या है, what is the probability of coming eight, पर जैसे आप लोगों को पता है कि डाइस में छः ही होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो आठ आ ही नहीं सकता है। तो आठ आना जो है एक इम्पॉसिबल इवेंट है, असंभव घटना है, इसलिए उसकी प्रायिकता ज़ीरो होगी। अब इसी प्रकार से अब ऐसी घटना जिसका घटित होना निश्चित हो, श्योर हो कि वो होगी ही होगी, उस घटना की प्रायिकता वन या एक होती है। और इस प्रकार की घटना को हम निश्चित या निर्धारित, श्योर और सर्टन इवेंट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब हम डाइस का ही केस ले लेते हैं, परंतु अब यदि हमारे पास प्रश्न है कि किसी एक पासे को फेंकने पर सात से छोटी संख्या प्राप्त हो, इस बात की क्या प्रायिकता होगी, that is getting a number less than seven. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पासे पर तो छः ही होते हैं और जब भी जब भी पासे को फेंकेंगे या डाइस को थ्रो करेंगे हमारे पास हमेशा सात से छोटा नंबर ही आएगा फ्रॉम वन टू सिक्स। तो इसलिए जो ये घटना है कि हमेशा सात से छोटा नंबर आए, ये निश्चित घटना है और इसकी प्रायिकता क्या होगी, एक होगी। The probability of getting number less than seven is always one.
Second जो चीज़ आप बच्चों ध्यान रखेंगे वो है कि किसी भी घटना के होने की प्रायिकता तथा किसी भी घटना के न होने की प्रायिकता, इन दोनों का जो योग है वो हमेशा एक होता है। Probability of occurring an event and probability of not occurring an event, the sum of both these is equal to one. तो ये बेटा इस तरह से हम प्रायिकता को लिखते हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे पी जो है प्रायिकता probability, E for event, okay, दूसरे में जो है पी प्रोबेबिलिटी प्रायिकता, ई नहीं, ठीक है, ई नॉट यानी घटना का ना होना। तो इन दोनों का योग हमेशा एक होता है। दूसरी बात आप ध्यान रखेंगे कि इस तरह की घटनाएँ जैसे एक होते एक प्रायिकता यानी होना, दूसरी प्रायिकता ना होना, इस तरह की जो घटनाएँ होती हैं इनको हम एक दूसरे की पूरक घटना या कंप्लीमेंट्री इवेंट्स कहते हैं। बेटा एक्सरसाइज पे आते हैं। आपकी जो इस एक्सरसाइज में जो है हम फिफ्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है वो एक फिल इन the blanks है। सेकंड क्वेश्चन जो है आपका, आपका उसमें आपने रीज़न देना है, थर्ड में भी आपने रीज़न देना है, और फोर्थ क्वेश्चन आपका जो है ऑब्जेक्टिव टाइप है, उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लोग फिफ्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फिफ्थ है, यदि प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट, किसी घटना की प्रायिकता पी ई बराबर जीरो पॉइंट जीरो पाँच है तो ई नहीं की प्रायिकता क्या है, ठीक है। If P is equal to zero point zero five then what is the probability of P E not. तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, जैसा कि आप जानते हैं, अभी हमने थोड़ी देर इससे पहले पढ़ा कि पी ई प्लस पी नहीं E is equal to one, इसलिए अगर हम इसकी वैल्यू भर दें पी ई की तो ये हो जाएगा आपके पास zero point zero five plus P नहीं E is equal to one, तो ये आपको दे देगा पी नहीं ई बराबर है एक माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच, उधर जाकर माइनस हो जाएगा तो आपके पास आ जाएगा zero point nine five. Similarly P not E is equal to one minus P E, तो ये आ जाएगा, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं और आपके पास आ जाएगा P not E is equal to zero point nine five. अगला क्वेश्चन है सातवां प्रश्न, यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थियों के एक समूह में से दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन न होने की प्रायिकता <clears throat> ज़ीरो दशमलव नौ नौ दो है। इसकी क्या प्रायिकता है कि इन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो?
In English question is, it is given that in a group of three students the probability of two students not having the same birthday is 0.992. What is the probability that the two students have the same birthday? Now come to the solution. जैसा कि हम जानते हैं कि P E plus P नहीं E is equal to एक होता है, इसलिए P दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो प्लस P दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक दिन ना हो, दोनों का योग क्या होगा, एक। तो इस तरह से अगर हम इसका मान भर दें तो P दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो जमा ज़ीरो पॉइंट नौ नौ दो, ये बराबर हो जाएगा एक के। तो P दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो बराबर है एक माइनस ज़ीरो पॉइंट नौ नौ दो is equal to zero point zero zero eight. तो इंग्लिश मीडियम वाले भी साथ ही कर लेंगे बेटा। The probability that the two students are not having same birthday, उसको हम लिखेंगे P not E is equal to zero point nine nine two. Probability that two students are having the same birthday P E is equal to one minus P not E, क्योंकि ये हमने ऊपर फार्मूले में पीछे पढ़ा था। तो इस तरह से इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, one minus zero point nine nine two is equal to zero point zero zero eight. अब हम आठवां प्रश्न करेंगे बेटा। एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं। इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाती है। इसकी प्रायिकता क्या है कि गेंद नंबर एक लाल हो और नंबर दो लाल नहीं हो। So question eight is, a bag contains three red balls and five black balls. A ball is drawn at random from the bag. What is the probability that the ball drawn is red और सेकंड not red? तो बेटा इस तरह के प्रश्नों में हम लोग जो हैं किसी भी घटना की प्रायिकता इस फार्मूले द्वारा ज्ञात करते हैं। प्रायिकता बराबर है अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल संभव परिणामों की संख्या। और in English probability is equal to number of favourable outcomes divided by number of total possible outcomes. तो हम इस फार्मूले का उपयोग करके इस तरह के क्वेश्चंस में प्रोबेबिलिटी या प्रायिकता को ज्ञात करते हैं। अब इसका हल ज्ञात करते हैं। चलिए अब इसको हल करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं हमारे पास लाल गेंदें हैं तीन और काली गेंदें हैं पाँच। तो इस तरह से टोटल बॉल्स होगी तीन जमा पाँच आठ।
तो जो पहला भाग है पी लाल गेंद, यानी लाल गेंद की क्या प्रायिकता है, तो उसको हम कैसे निकालेंगे, यानी हमारे जो अनुकूल परिणाम हैं कितने हैं, लाल गेंदें कितनी हैं, तीन बटे कुल संभव परिणाम यानी टोटल बॉल्स कुल गेंदें आठ। तो इस तरह से पी लाल गेंद प्रायिकता लाल गेंद हो जाएगी तीन बटे आठ। अब जाते हैं इसके दूसरे भाग पे। हम जानते हैं कि पी ई जमा पी नहीं ई, जैसे हम शुरू से अभी कर रहे हैं, is equal to किसके बराबर होता है, एक। तो पी लाल गेंद जमा पी लाल गेंद नहीं, इन दोनों का जोड़ किसके बराबर हो जाएगा, बराबर है एक। तो तीन बटा आठ जो पहले भाग में आया था जमा पी लाल गेंद नहीं बराबर है एक, पी लाल गेंद नहीं बराबर है एक माइनस तीन बटे आठ। जब आप इसको हल करेंगे तो आपके पास आ जाएगा आठ माइनस तीन बटे आठ यानी पाँच बटे आठ। तो ये हो गया हमारा इसका हल। Now English medium वाले भी कर लेंगे इसको। Total number of balls in the bag is equal to three plus five eight. Probability of getting a red ball, ठीक है, as per the formula number of favourable outcomes upon number of total possible outcomes, that is favourable outcomes is red ball is equal to three upon number of possible outcomes, that is total balls eight. तो your answer will be three upon eight. Now come to the second part, probability of not getting a red ball. As you know, probability of not E is, is equal to 1 minus probability of E, that is 1 minus probability of getting a red ball. 1 minus 3 upon 8, which comes in the previous step, 1 minus 3 upon 8 is equals to 5 upon 8. This is your second part's answer. अब हम करेंगे प्रश्न नंबर आठ। यह है एक डिब्बे में पांच लाल कंचे, आठ सफ़ेद कंचे और चार हरे कंचे हैं। इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छा निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा नंबर एक लाल हो, नंबर दो सफ़ेद हो, नंबर तीन हरा नहीं हो। In English question is, a box contains five red marbles, eight white marbles and four green marbles. One marble is taken out of the box at random. What is the probability that the marble taken out will be number one red, number two white, number three not green. ठीक है, तो बच्चों इस तरह से इस प्रश्न में क्या है कि एक डब्बे में ये पाँच, आठ और चार यानी कुल मिला के सत्रह कंचे डाल दिए गए हैं। अब आपने प्रायिकता ज्ञात करनी है कि निकाला गया जो कंचा है वो रेड है, वाइट है या ग्रीन नहीं। तो बेटा इसका हल शुरू करते हैं। जैसे कि आपको पता है और प्रश्न में भी दिया है कि लाल कंचे बराबर हैं पाँच, सफ़ेद कंचे बराबर हैं आठ और हरे कंचे बराबर है चार। तो इस प्रकार हमारे कुल कंचे बन जाते हैं पाँच जमा आठ जमा चार यानी सत्रह। तो जो पहला भाग है कि प्रायिकता लाल कंचे की, तो पी लाल कंचे बराबर हो जाएगा लाल कंचों की संख्या बटे कुल कंचे। तो लाल कंचे हैं पाँच, कुल कंचे हैं सत्रह, तो ये प्रायिकता हो जाएगी पाँच बटे सत्रह। इसी प्रकार से दूसरा पी सफ़ेद कंचे, तो सफ़ेद कंचों की संख्या है आठ और कुल कंचे हैं सत्रह, तो ये बन जाएगा आठ बटे सत्रह। इसी प्रकार से पी हरे कंचे, यानी हरे कंचों की संख्या है चार और कुल कंचे हैं सत्रह, तो हरे कंचों के हो गए चार बटे सत्रह। लेकिन ध्यान दें इस प्रश्न में हमने ज्ञात करना है हरा नहीं है। तो जैसा कि हमने शुरू में पढ़ा था कि पी ई यानी हरा जमा पी नहीं ई जमा हरा नहीं, यानी इन दोनों का जोड़ हरा होना और हरा ना होना, हरे कंचे नहीं, इन दोनों का जोड़ किसके बराबर होता है, एक के। तो यहाँ पर हम इसमें भर देंगे मान, हरे कंचे पी हरे कंचे यानी चार बटे सत्रह जमा पी हरे कंचे नहीं बराबर है एक। तो पी हरे कंचे नहीं बराबर आ जाएगा आपके पास एक माइनस चार बटे सत्रह। तो इसको हल करेंगे सत्रह माइनस चार बटे सत्रह यानी आपके पास उत्तर आ जाएगा तेरह बटे सत्रह। अब इंग्लिश मीडियम वाले भी कर लेंगे। बेटा आपके पास क्या total number of marbles equal to five plus eight plus four यानी seventeen, number of red marbles equal to five, probability of getting a red marble is equals to number of favorable outcomes divided by number of total possible outcomes, that is is equal to 5 upon 17. Similarly second part आपका number of white marbles equal to 8, तो probability of getting a white marble is equal to number of favorable outcomes upon number of possible outcomes, that is 8 upon 17. Now number of green marbles is, is equal to 4. We so probability of getting a green marble will be similarly 4 upon 17, but we have to find the probability of not getting a green marble, that will become by subtracting this 4.17 from 1, that is 1 minus 4.17, and you will get the answer 13 upon 17. So students, thanks for watching this video. और मेरे इस चैनल को जल्दी से जल्दी इसको ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है, ताकि आपको नए से नए वीडियोस मिलते रहें। Thank you.